आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है कि in the interval zero comma one f of x, ये जो फंक्शन है जो कि x square minus x plus one इस तरह से डिफाइन किया गया है, इसका नेचर कैसा है ये बताना हमें, ठीक है। मोनोटॉनिक, नॉन मोनोटॉनिक, डिक्रीजिंग या इंक्रीजिंग, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले तो देखिए हमें एफ ऑफ एक्स लिखना होगा। तो देखिए एफ ऑफ एक्स क्या है मेरे पास, x square minus x plus one. तो देखिए ये फंक्शन मिल गया मुझे f of x is equals to x square minus x plus one. और हमें क्या बोला है कि मोनोटोनिसिटी चेक करनी है इसकी। अब देखिए मोनोटोनिसिटी चेक करनी है मतलब देखना है कि फंक्शन इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है। तो देखिए इसको मोनोटोनिसिटी चेक करने का एक तरीका होता है बाय फर्स्ट डेरिवेटिव प्रिंसिपल, ठीक है। बाय फर्स्ट डेरिवेटिव प्रिंसिपल। देखिए फर्स्ट डेरिवेटिव प्रिंसिपल क्या बोलता है कि जहाँ जहाँ पे एफ डैश एक्स मेरा यानी फर्स्ट डेरिवेटिव इस फंक्शन का पॉजिटिव होगा वहाँ पे देखिए एफ डैश एक्स पॉजिटिव मतलब फंक्शन जो है इंक्रीजिंग होगा वहाँ उस इंटरवल में, और एफ डैश एक्स नेगेटिव मतलब फंक्शन जो है डिक्रीजिंग होगा उस इंटरवल में। तो देखिए हमारा एफ ऑफ एक्स यहाँ ये दिया गया है। तो देखिए अगर मैं इसका एफ डैश एक्स निकालूँ तो देखिए एफ डैश एक्स क्या होगा, derivative of f of x यानी एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा टू एक्स माइनस एक्स यानी माइनस एक्स का डेरिवेटिव आएगा माइनस वन और इसका डेरिवेटिव वन का जीरो हो जाएगा। तो ये क्या आ गया टू एक्स माइनस वन। तो देखिए यहाँ अगर इसका मुझे देखना है तो देखिए इसको मैं क्या करूँगा two x minus one equals to zero. तो देखिए two x equals to one, so x is equals to one by two, ये क्या है मेरा क्रिटिकल पॉइंट आ गया। तो देखिए नंबर लाइन में मैं वन बाई टू को प्लॉट करूँगा और वन बाई टू के आगे जब एक्स, एक्स जो है वन बाई टू से बड़ा होगा तो देखिए मेरा एफ डैश एक्स जो है ये क्या आएगा पॉजिटिव। तो देखिए यहाँ मैं एफ डैश एक्स के लिए लिख रहा हूँ कि एफ डैश एक्स जो है वन बाई टू के आगे क्या आएगा पॉजिटिव और वन बाई टू के पहले क्या आएगा नेगेटिव। तो हम बोल सकते हैं कि माइनस इन्फिनिटी से वन बाई टू तक जो है ये फंक्शन जो मेरा एफ ऑफ एक्स है ये डिक्रीज करेगा और वन बाई टू से लेके इन्फिनिटी तक ये फंक्शन इंक्रीज करेगा, ठीक है। तो देखिए ये चीज़ आ गई हमें, ये देखिए इस तरह के ब्रैकेट नहीं होंगे, हमें क-, ये राउंड ब्रैकेट देना होगा। तो देखिए ये हमें आ गया। तो हमसे पूछा है कि ज़ीरो से वन के बीच में, तो देखिए ज़ीरो से वन के बीच में जो है, ज़ीरो से वन के बीच में इधर हम देखें तो देखिए यहाँ अगर ज़ीरो ले लिया मैंने और ये देखिए वन ले लिया तो देखिए हाफ इंटरवल में यानी ज़ीरो से हाफ तक ये फंक्शन कैसा है डिक्रीजिंग है, और वन बाई टू से लेके वन तक ये फ़ंक्शन कैसा है, ये इंक्रीजिंग है। तो देखिए हम क्या बोल सकते हैं, ये नॉन मोनोटॉनिक है। नॉन मोनोटॉनिक क्यों बोला मैंने, क्योंकि देखिए मोनोटोनोसिटी का मतलब क्या होता है, ये या तो ये फुली इंक्रीज होना चाहिए या तो पूरा पूरी तरह से डिक्रीजिंग होना चाहिए पूरा एक इंटरवल में। जैसे ज़ीरो से वन के बीच में अगर ये फंक्शन एफ डैश एक्स मुझे हमेशा पॉजिटिव आता है तो मैं बोलता कि ये मोनोटॉनिक फंक्शन है, या फिर एफ डैश एक्स हमेशा नेगेटिव आता है तो मैं उसको बोलता कि मोनोटॉनिक फंक्शन है। बट सिंस ज़ीरो से हाफ तक ये फंक्शन डिक्रीज कर रहा है और हाफ से वन तक ये फंक्शन इंक्रीज कर रहा है, यानी कोई एक तरह का पैटर्न नहीं है इसके, जो है इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग वाला पैटर्न नहीं है इसमें, तो हम बोलेंगे कि फंक्शन नॉन मोनोटॉनिक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।